हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel learn Italian in Hindi पे। तो दोस्तों, आज के डे ट्वेल्व में हम सीखने वाले हैं कन्वर्सेशन के बारे में कि कैसे इटालियन लैंग्वेज में बातचीत करते हैं। जैसे कि किसी को बोलना है कि मुझ पे भरोसा करे या तुम मुझ पर भरोसा क्यों नहीं करते, या इसके बाद में इसको चेंज कर दो, बदल दो, तो इन सब चीज़ों को इटालियन लैंग्वेज में कैसे बोलते हैं ये आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि सबसे पहले आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि कृपया मुझ पर भरोसा करें, मुझ पर विश्वास करें, एतबार करें, तो इसको हम बोलेंगे फिदाती दी मे पर फवोरे। फिदाती दी मे पर फवोरे। फिदारे वर्ब है टू ट्रस्ट, भरोसा करने की। एक क्रेदेरे वर्ब भी है, इस वीडियो में हम आगे सीखेंगे। तो किसी को बोलना है कि मुझ पर ट्रस्ट करे, भरोसा करे, तो हम बोलेंगे फिदाती दी मे पर फवोरे, कृपया करके मुझ पर यकीन करे, भरोसा करे। किसी को भी बोलना है तो इस तरीके से बोल सकते हैं। या मुझे तुम पर विश्वास है, तो इसको हम बोलेंगे ओ फिदूचा इन ते। ओ फिदूचा इन ते मतलब मुझे तुम पर विश्वास है, तुम पर बिलीव है, तो ओ फिदूचा इन ते, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकता, तो नॉन पोसो फिदारमी दी ते। नॉन पोसो मतलब मैं नहीं कर सकता, फिदारमी दी ते मतलब तुम पर भरोसा नहीं कर सकता, तो नॉन पोसो फिदारमी दी ते, मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकता। या अगर किसी को बोलना है कि मुझ पर यकीन करो, तो मैंने बताया है कि क्रेदेरे वर्ब है, उसका भी हम यूज़ ले सकते हैं। जैसे क्रेदिमी मतलब मुझ पर यकीन करो, तो क्रेदेरे वर्ब है, ये भी हम यूज़ ले सकते हैं। फिदारे वर्ब है, वो भी हम यूज़ ले सकते हैं। क्रेदिमी मतलब मुझ पर यकीन करो, मुझ पर भरोसा करो। या अगर किसी को बोलना है सेकंड पर्सन को कि मुझे तुम पर विश्वास है, मुझे आप पर विश्वास है, तो हम बोलेंगे ती क्रेदो। ती क्रेदो मतलब मुझे तुम पर यकीन है, विश्वास है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में मुझे तुम पर विश्वास नहीं है तो नॉन ती क्रेदो। ती क्रेदो मतलब मुझे विश्वास है, नॉन ती क्रेदो मुझे विश्वास नहीं है। या अगर आपको बोलना है कि आप उस पर विश्वास नहीं कर सकते, कोई भी सेकंड पर्सन को मैं बोलना है कि तुम उस पर, थर्ड पर्सन पर विश्वास नहीं कर सकते, तो नॉन पुoi credi di lui, या फीमेल है तो लेई, नॉन पुoi credi di lei मतलब तुम उस पर विश्वास नहीं कर सकते। जैसे कि किसी को बोलना है कि तुम उस पर विश्वास नहीं कर सकते क्योंकि वह झूठा या झूठी है, तो perché è un bugiardo, bugiardo हो गया झूठा। Perché è un, ए आया है लुई और लेई के लिए, ए मतलब वह, सी और ही दोनों में ए। Perché è un मतलब कि वह एक है, बुजार्दो मतलब झूठा, तो perché è un bugiardo वह एक झूठा है, वह एक झूठी है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। या फिदारे वर्ब का भी हम यूज़ ले सकते हैं, नॉन पुoi fidarti।
Non puoi fidarti di lui, तुम उस पर विश्वास नहीं कर सकते। Perché è un bugiardo, क्योंकि वह एक झूठी है या झूठा है। Non puoi fidarti di lei perché è un bugiardo, तुम उस पर भरोसा नहीं कर सकते क्योंकि वह एक झूठी है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में है ti fidi di lui, मतलब क्या तुम्हें उस पर भरोसा है। Ti fidi di lui मतलब तुम्हें उस पर भरोसा है। सेकंड पर्सन को हम बोल रहे हैं कि तुम्हें उस पर भरोसा है, तो ti fidi di lui या di lei, तुम्हें उस पर एतबार है, भरोसा है, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में है chiedi a lei, तो ये है chiedere वर्ब पूछने की, मांगने की, दोनों में काम आती है। Chiedi a lei मतलब सेकंड पर्सन को हम बोल रहे हैं कि उससे पूछो, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। Chiedi a lei, उससे पूछो। Chiedi a lui, उससे पूछो, अगर मेल है तो lui। इसके बाद में रुको मैं पूछता हूँ, मैं उससे पूछता हूँ, तो aspetta chiedo a lui, aspetta chiedo a lui a lei, मैं उससे पूछता हूँ। तो chiedere वर्ब है, तो इसका हम इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। या किसी को पूछना है कि posso chiedere मतलब क्या मैं मांग सकता हूँ या क्या मैं पूछ सकता हूँ, तो उस दोनों के लिए हम chiedere वर्ब का यूज़ ले सकते हैं। Posso chiedere, अगर आपको कुछ मांगना है, जैसे कि मोबाइल मांगना है, चार्जर मांगना है, तो posso chiedere ricarica batteria, क्या मैं चार्जर मांग सकता हूँ, चार्जर के लिए पूछ सकता हूँ, तो दोनों में ये वर्ब काम ली जाती है, posso chiedere। इसके बाद में है gli ho chiesto scusa, मतलब मैंने उससे माफ़ी मांग ली। Gli ho chiesto मतलब मैंने मांग ली, कह दिया, scusa माफ़ी, तो मैंने उससे माफ़ी मांग ली। Gli ho chiesto scusa, मैंने उससे माफ़ी मांग ली, इस तरीके से बोल सकते हैं। इसके बाद में है हमेशा मुस्कुराते रहे, स्माइल करते रहे, तो इसको हम बोलेंगे continua sempre a sorridere। Sorridere verb है टू स्माइल, मुस्कान। Continua मतलब इसको जारी रखें, sempre a sorridere हमेशा मुस्कुराते रहे, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। Continuare वर्ब है जारी रखने की, कंटिन्यू, और हमेशा मुस्कुराते रहे तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं। Sorridere वर्ब होगी मुस्कुराने की। और किसी को बोलना है कि तुम्हारी मुस्कान सुंदर है, तुम्हारी स्माइल अच्छी है, बढ़िया है, तो il tuo sorriso è bello, il tuo sorriso è bello मतलब तुम्हारी मुस्कान अच्छी है, सुंदर है। या दूसरा तरीका भी है बोलने का, hai un bel sorriso मतलब आपकी मुस्कान सुंदर है, आपके पास एक अच्छी मुस्कान है, तो दोनों में बोल सकते हैं hai un bel sorriso, इस तरीके से भी हम बोल सकते हैं। इसके बाद में है वह हमेशा उदास क्यों रहता है, सैड क्यों रहता है, तो perché è sempre triste, triste हो गया उदास, सैड, दुखी। Perché è, lui lei è sempre triste मतलब वह हमेशा उदास क्यों रहता है, सैड क्यों रहता है, किसी को भी पूछना है तो इस तरीके से हम पूछ सकते हैं। इसके बाद में है cambiarlo मतलब इसे बदल दो, इसे चेंज कर दो। Cambiare वर्ब है टू चेंज, बदलने की, और इसको बदल दो तो cambiarlo, cambiarlo मतलब इसे बदल दो।
इसके बाद में काम्बियारे वर्ब आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है बदलने की, और मैं बदल रहा हूँ प्रेजेंट में है तो sto cambiando, sto cambiando मैं बदल रहा हूँ। तो इस तरीके से हम इस वर्ब का यूज़ ले सकते हैं। या आपको बोलना है कि मैं अपने कपड़े बदल रहा हूँ क्योंकि ये गंदे हो गए हैं, तो sto cambiando i miei vestiti perché è diventato sporchi। Sto cambiando मैं बदल रहा हूँ, i miei vestiti अपने कपड़े, perché क्योंकि, è diventare verb, diventare verb है टू बिकम होने की, और हो गई जैसे गंदी हो गई, गंदे हो गए, तो ए diventato, ए आ गया कपड़ों के लिए, ए diventato sporchi गंदे हो गए, तो diventare verb हो गई होने की। इसके बाद में है मैंने बदल दिया तो ho cambiato, ho già cambiato मैंने बदल दिया, मैंने पहले ही बदल दिया। और अगर आपको बोलना है कि मैं बदल गया तो sono cambiato, sono cambiato मतलब मैं बदल गया, मैं चेंज हो गया हूँ, तो sono cambiato इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में मैंने इसे अभी अभी बदला है तो ho appena cambiato questo, appena word है अभी अभी, जस्ट, ho appena cambiato questo मैंने इसे अभी अभी बदला है, जस्ट बदला ही है, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में मैं गिन रहा हूँ, मैं काउंटिंग कर रहा हूँ, तो उसके लिए गिनने की वर्ब है contare, और मैं गिन रहा हूँ तो sto contando, प्रेजेंट में है तो contando, sto contando मैं गिन रहा हूँ। Stai contando क्या तुम गिन रहे हो, stai contando क्या तुम गिन रहे हो, किसी को भी पूछना है सेकंड पर्सन को, तो हम इस तरीके से पूछ सकते हैं। Contare वर्ब हो गई टू काउंट, गिनने की। और क्या आपने सही गिनती की है या सही से गिन लिए, तो इसको हम बोलेंगे hai contato bene, जो पास्ट में है इसलिए contato, hai contato bene क्या आपने सही गिनती की या सही से गिन लिए, तो किसी को भी पूछना है तो इस तरीके से हम पूछ सकते हैं। और आपने बोलना है कि मैंने सही से गिन लिए, sì ho contato bene मतलब मैंने अच्छे से गिन लिए। और नहीं गिने तो no ho contato male, नहीं मैंने गलत गिन लिए, मैंने गलती गिन, गलत गलती कर दी, गलती से गिन लिए, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज का अपना वीडियो जो कन्वर्सेशन के बारे में है कि कैसे बातचीत करते हैं इटालियन लैंग्वेज में। उम्मीद आपको वीडियो समझ में आया है। जो भी आज के वीडियो में आपने सीखा है उसको आप नोटबुक में नोट करके उसके स्टडी करें। जितनी ज़्यादा स्टडी करेंगे उतनी जल्दी आप लैंग्वेज सीख पाएंगे। उम्मीद आपको वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।